शिक्षण संबंधित मुद्दे यहाँ पे बात करेंगे। स्पेशल आपका एमपी samvida varg 3, mptet, ctet, R double E T, S T E T, U P T E T के लिए सभी के लिए महत्वपूर्ण प्रश्न है। ठीक है, चलिए वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, लाइक और शेयर कर दीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स को भी। ठीक है, चलिए तो स्टार्ट करेंगे यहाँ पे टॉप 80 क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन ध्यानपूर्वक देखिए, पर्यावरण शब्द निम्नलिखित में से किस शब्द की मूल अभिव्यक्ति करता है? समस्त परिस्थितिकी, जैविक घटक, भौतिक परिवेश, वातावरणीय दशाएं। तो पर्यावरण शब्द निम्नलिखित में से किस शब्द की मूल अभिव्यक्ति करता है? समस्त परिस्थितिकी की अभिव्यक्त करेगा कि जैविक घटक का, कि भौतिक परिवेश का, कि वातावरणीय दशाएं का। चलिए 5 सेकंड का वक्त दे रहे हैं आपको। दोस्तों एक कॉपी और पेन जरूर आप ले लीजिएगा। ठीक है, तो समस्त परिस्थितिकी ऑप्शन नंबर ए सही होगा। <coughs> कॉपी पेन ले लीजिए और ये नोट करते जाइएगा। पर्यावरण शब्द में से किस शब्द का मूल अभिव्यक्त करता है? समस्त परिस्थितिकी का। ठीक है, तो पहला ऑप्शन सही होगा। दूसरा देखिए, पर्यावरण का जनजीवन से क्या संबंध है? पर्यावरण का जनजीवन से क्या संबंध है? औपचारिक, साधारण, घनिष्ठ। तो आपका घनिष्ठ संबंध है। पर्यावरण का क्या है? घनिष्ठ संबंध है। अगला देखिए, इन्वायरनर की किस भाषा का शब्द है? अंग्रेजी, फ्रांसीसी, हिंदी, कोई नहीं। तो कौन सा शब्द है आपका इन्वायरनर? अंग्रेजी, फ्रांसीसी, हिंदी। तो ये आपका फ्रांसीसी शब्द है। ठीक है, हिंदी हो नहीं सकता, तो आपका ये फ्रांसीसी शब्द है। अगला देखिए, पर्यावरण के संदर्भ में कौन सा तथ्य सही है? पर्यावरण जैविक तत्वों का समूह, पर्यावरण अजैव तत्वों का समूह है, पर्यावरण जैविक एवं अजैविक तत्वों का समूह है, या कि उपरोक्त में से कोई नहीं है। ठीक है, तो पर्यावरण के संदर्भ में कौन सा तथ्य सही है? पर्यावरण जैविक तत्वों का समूह है, बिल्कुल सही है। तो पर्यावरण जैविक एवं अजैविक तत्वों का समूह है, ये दोनों है दोस्तों। ठीक है, ये क्योंकि अजैव भी है आपका, अजैव भी है, तो दोनों में आ जाएगा। ठीक है, अगला देखिए, पर्यावरण शिक्षा से क्या लाभ है? पर्यावरण के महत्व का ज्ञान, पर्यावरण प्रदूषण के कारणों की जानकारी, प्रदूषण के प्रभाव से बचने के उपाय ज्ञात होते हैं, उपर्युक्त सभी। पर्यावरण शिक्षा से क्या लाभ हो मिलेगा? सोचिए एक बार। पर्यावरण के महत्व का ज्ञान, पर्यावरण प्रदूषण के कारणों की जानकारी, पर्यावरण के प्रभाव से बचने के उपाय ज्ञात हो, उपर्युक्त सभी होगा। पर्यावरण शिक्षा से क्या लाभ मिलेगा? पर्यावरण के महत्व को जानने का भी मौका मिलेगा, प्रदूषण के कारणों की भी जानकारी मिलेगी और प्रदूषण के प्रभाव से बचने के उपाय भी हमें ज्ञात मिलेंगे। तो उपर्युक्त सभी होगा। चलिए तो डी होगा। अगला देखते हैं, प्राकृतिक पर्यावरण प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करता है जनसंख्या के घनत्व को, खान पान को, यातायात के साधनों को, उपर्युक्त सभी। प्राकृतिक पर्यावरण प्रत्यक्ष रूप से किसको, मतलब डायरेक्टली जिसको बोलते हैं वो प्रभावित करता है। किसको करेगा? आपको जनसंख्या के घनत्व को, खान पान को, यातायात के साधनों को, उपर्युक्त सभी, उपर्युक्त सभी होगा। अगला देखिए, पर्यावरण शिक्षा से क्या आशय है? पर्यावरण संबंधी जानकारी, पर्यावरण के प्रभावों की जानकारी, पर्यावरण प्रदूषण प्रभाव एवं नियंत्रण की जानकारी, उपर्युक्त सभी। पर्यावरण शिक्षा से क्या आशय? पर्यावरण संबंधी जानकारी भी होगी, पर्यावरण के प्रभावों की जानकारी भी होगी और पर्यावरण प्रदूषण नियंत्रण की भी जानकारी होगी, यानी पर्यावरण प्रदूषण प्रभाव और नियंत्रण, यानी उपर्युक्त सभी तीनों की शिक्षा पर्यावरण शिक्षा से हमें जानकारी होगी। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। पर्यावरण के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? जीवों के चारों ओर की वस्तुएं व पर्यावरण बनाती हैं। जैविक एवं अजैव घटक पर्यावरण के मुख्य भाग हैं। पर्यावरण में ऊर्जा का अक्षय भंडार है। पर्यावरण अपरवर-, अपरिवर्तित रहता है। तो पर्यावरण के संबंध में कौन सा कथन असत्य है दोस्तों? पर्यावरण अपरिवर्तित रहता है। पर्यावरण में क्या है? पर्यावरण अपरिवर्तित नहीं रहता है दोस्तों। ठीक है, पर्यावरण क्या वही बना रहता है, चेंज होता है ना। ठीक है, तो चलिए अगला देखते हैं। तो सभी लोग क्या करिए दोस्तों, फ्रेंड्स को सभी लोग शेयर करिएगा। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। पर्यावरण के संदर्भ में विश्व स्तर पर सोच कहाँ से प्रारंभ हुई? Denmark, Bharat, England, Finland. पर्यावरण के संदर्भ में विश्व स्तर पर सोच कहाँ से प्रारंभ हुआ था आपके? डेनमार्क से कि भारत से? नहीं दोस्तों, फिनलैंड से हुआ था। ठीक है, फिनलैंड से। अगला देखते हैं, पर्यावरण शिक्षा की प्रथम अंतर्राष्ट्रीय कॉन्फ्रेंस कहाँ आयोजित हुई थी? पर्यावरण शिक्षा की प्रथम अंतर्राष्ट्रीय conference Bharat, Paris, Tbilisi, Belgrade. तो कहाँ पर हुई थी दोस्तों? भारत में नई दिल्ली है, पेरिस में फ्रांस, तिब्लिसी में रूस और बेलग्रेड में युगोस्लाविया। तो आपका बेलग्रेड होगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। सार्वजनिक संपत्ति के संरक्षण का उत्तरदायित्व किस पर है? सरकार, नागरिक एवं सरकार, नागरिक, इनमें से कोई नहीं। सार्वजनिक संपत्ति के संरक्षण का उत्कार नागरिक एवं सरकार दोनों का है। नागरिक का भी सार्वजनिक संपत्ति का संरक्षण करना चाहिए और गवर्नमेंट को भी करना चाहिए। तो बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, क्योंकि सार्वजनिक संपत्ति है ना, तो हमें भी यहाँ पे इसको सेव करना चाहिए और गवर्नमेंट तो निरंतर प्रयास करती रहती है। दोस्तों मोरल डाउन नहीं करना, लाइक और शेयर करते जाइए, सभी फ्रेंड्स को, सभी फ्रेंड्स को शेयर करिए और लाइक जरूर, लाइक भी आप कर रहे हैं, बहुत प्यार और स्नेह आपका मिल रहा है, इतना ही काफ़ी हम लोगों के लिए। ठीक है, इसी तरह प्यार और स्नेह बनाए रखिए। अगला देखते हैं, गृह स्वच्छता तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है, और लाइक का बटन दबा दीजिए और वीडियो को शेयर भी कर दीजिए, व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम जो भी है। तो वार्षिक स्वच्छता कौन सी है आपकी? गृह स्वच्छता के अंतर्गत घर की पुताई आपकी वार्षिक स्वच्छता होती है। पर्यावरण को शिक्षा में स्थान मिलना चाहिए, प्राथमिक स्तर पर, माध्यमिक स्तर पर, उच्च स्तर पर, उपर्युक्त सभी। पर्यावरण को शिक्षण में स्थान मिलना प्राथमिक स्तर पर, माध्यमिक स्तर पर, उच्च स्तर पर, सभी पर मिलना चाहिए। पर्यावरण को शिक्षण में स्थान सभी जगह मिलना चाहिए, प्राथमिक स्तर पर मिलना चाहिए ज़्यादातर, क्योंकि पर्यावरण शिक्षण में स्थान प्राथमिक स्तर पर मिलेगा तो आपका माध्यमिक स्तर पर भी बना रहेगा, उच्च स्तर पर भी बना रहेगा। तो उपर्युक्त सभी मत करिएगा ये गलती। पर्यावरण को शिक्षा में स्थान मिलना चाहिए प्राथमिक स्तर पर। अगला है, पर्यावरण शिक्षा का पाठ्यक्रम होना चाहिए एक समान आयु के अनुसार, शैक्षिक स्तर के अनुसार, आयु एवं शैक्षिक स्तर के अनुसार। तो डी ऑप्शन सही होगा, आयु एवं शैक्षिक स्तर के अनुसार पर्यावरण शिक्षा का पाठ्यक्रम होना चाहिए। सामान्य से विशिष्ट की ओर किस शिक्षण विधि में अपनाई जाती है? आगमन विधि, निरीक्षण विधि, निगमन विधि, क्रियाकलाप। तो आगमन निगमन में होगा। सामान्य से विशिष्ट की ओर तो कौन सा होगा आपका? आगमन विधि होगा कि निगमन विधि? इनमें बहुत ही बड़ा कंफ्यूजन रहता है। मैं आपको बता देता हूं कि सामान्य से विशिष्ट में निगमन होता है और विशिष्ट से यानी कि जब नीचे से ऊपर जाता हो तो निगमन होगा, जब ऊपर से नीचे आते हैं तो आगमन होगा। यानी आ रहा है, ऊपर से नीचे यानी आ रहा है, नीचे से ऊपर यानी कि निगमन यानी निकल रहा है। कुमारी हेलेन पार्सन्स ने किस विधि का निर्माण किया? कुमारी किस विधि का? डाल्टन विधि का निर्माण किसने किया था? कुमारी हेलेन। चलिए अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षण प्रक्रिया का अंग नहीं है? शिक्षक, शिक्षार्थी, कक्षा कक्ष, शिक्षण विधि। कौन सा शिक्षण प्रक्रिया का अंग नहीं है? कक्षा कक्ष, शिक्षण विधि, शिक्षार्थी, शिक्षक। तो कक्षा कक्ष आपका शिक्षण प्रक्रिया का अंग नहीं है, शिक्षक, शिक्षार्थी, शिक्षण विधि है, ठीक है, क्योंकि प्रक्रिया की बात की गई, स्थान की बात नहीं की गई है, ठीक है। किस शिक्षण प्रणाली में पाठ का ठेका दिया जाता है? किस शिक्षा प्रणाली में पाठ का ठेका दिया जाता है? बेसिक प्रणाली, डाल्टन, मॉन्टेसरी। तो डाल्टन में क्या है? डाल्टन शिक्षण प्रणाली में पाठ का ठेका दिया जाता है, ठीक है। चलिए, ठेका सब तो जानते होंगे, किसी भी घर मकान का बनना हो, ठेकेदारी करना, ठेका दे दिया जाता है, यानी इकट्ठा दे दिया जाता है, आप काम करिए अब आपको पैसा मिल जाएगा, वो कहलाता है ठेका। किस शिक्षण विधि को बालोद्यान विधि कहा जाता है? बालोद्यान, बालोद्यान विधि किस शिक्षण विधि को कहा जाता है? किंडरगार्टन को, आपने पढ़ा होगा, ठीक है, किंडरगार्टन को बालोद्यान विधि कहा जाता है। अगला देखिए, अज्ञात से ज्ञात की ओर किस शिक्षण विधि में अपनाई जाती है? अज्ञात से ज्ञात की ओर, सुकराती विधि, निगमन विधि, सहसंबंध विधि, निरीक्षण विधि। तो अज्ञात से ज्ञात की ओर किस शिक्षण विधि में अपनाई जाती है दोस्तों? कौन सा ऑप्शन हो गया आपका?
निगमन विधि में। मैंने बताया था ना, अज्ञात से ज्ञात की ओर निगमन विधि में होता है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। भ्रमण निम्नलिखित विधि का उदाहरण है, प्रयोगशाला, निरीक्षण, क्रियाकलाप, भाव प्रदर्शन। भ्रमण निम्नलिखित विधि का उदाहरण, प्रयोगशाला, निरीक्षण, क्रियाकलाप, भाव प्रदर्शन। तो निरीक्षण आप बोलेंगे कि निरीक्षण होगा सर, बिल्कुल सही होगा भाई। भ्रमण यानी निरीक्षण करना, यानी वो भ्रमण कर रहा है, भ्रमण करके ही निरीक्षण किया जाएगा ना। चलिए अगला देखते हैं। किंडरगार्टन प्रणाली में उपहारों की संख्या होती है बीस, चौदह, सोलह, अठारह। चौदह, सोलह, अठारह, बीस। किंडर तो बीस होती है। किंडरगार्टन प्रणाली में उपहारों की संख्या twenty number number of twenty होती है, बीस होती है। अगला देखिए, क्रियाकलाप का विचार शिक्षा से क्षेत्र में स्थापित करने का प्रणेता माना जाता है अरस्तु को, रूसो को, एडम्स को, स्पेंसर को। तो रूसो को क्रियाकलाप विचार शिक्षा क्षेत्र में स्थापित करने का प्रणेता माना जाता है, रूसो को। अगला देखिए, स्थूल से सूक्ष्म की ओर किस शिक्षण विधि में अपनाई जाती है? करके सीखना, आगमन विधि, प्रयोगात्मक विधि, निरीक्षण विधि। स्थूल से सूक्ष्म की ओर, ठीक है, ये चीज़ें बहुत ही कंफ्यूजन करती हैं, इस डिक्लेयर करके पेन और कॉपी लेकर लिख लीजिए। आगमन विधि में होता है स्थूल से सूक्ष्म की ओर, आगमन विधि शिक्षण विधि में अपनाई जाती है स्थूल से सूक्ष्म की ओर। अगला देखिए, प्रोजेक्ट प्रणाली का संबंध है किलपैट्रिक से, मदन मोहन मालवीय से, फ्रोबेल से, मॉन्टेसरी से। तो प्रोजेक्ट प्रणाली का संबंध दोस्तों किसका है? किलपैट्रिक से, ठीक है। प्रोजेक्ट प्रणाली किसका है? किलपैट्रिक। ह्यूरिस्को का अर्थ है, ह्यूरिस्को का अर्थ किसका है दोस्तों? मैं खोजता हूँ, मैं जानता हूँ, मैं निरीक्षण करता हूँ, इनमें से कोई नहीं। तो मैं खोजता हूँ, ह्यूरिस्को का अर्थ है मैं खोजता हूँ। अगला देखिए, बिने टीका प्लान में महत्व दिया जाता है व्यक्तित्व को, कार्यक्रम को, शिक्षण सामग्री को, त्रुटियों को। बिने टीका प्लान में व्यक्तियों को महत्व दिया जाता है। पाठ योजना में शिक्षण उद्देश्य होना चाहिए स्पष्ट एवं वस्तुनिष्ठ, व्यक्तिनिष्ठ, अस्पष्ट, अनिश्चित। पाठ योजना में शिक्षण का उद्देश्य होना चाहिए स्पष्ट एवं वस्तुनिष्ठ होना चाहिए, ठीक है, ये ऑप्शन सही होगा। अगला देखते हैं, पाठ योजना को अत्यंत अत्यंत वैज्ञानिक, निश्चित और व्यवस्थित रूप देने का श्रेय किसको जाता है? हर्बर्ट, स्पेंसर, स्किनर, लॉवेल। तो किसको जाएगा? पाठ योजना के अत्यंत वैज्ञानिक, निश्चित और व्यवस्थित रूप देने का श्रेय आपको जाता है हर्बर्ट को, ठीक है। अगला देखते हैं, दृश्य श्रव्य शिक्षण सामग्री है ब्लैक बोर्ड, चलचित्र, दृश्य सब यानी देख भी सकें और सुन भी लें। ब्लैक बोर्ड बिल्कुल क्या है, ब्लैक बोर्ड में लिखा जाएगा। चलचित्र होगा, यानी कि जो आप वीडियो देखते हैं, मूवी देखते हैं, चलचित्र यानी चलती जाती है और आपकी आवाज़ भी सुनाई देती है और दृश्य शब्द दोनों होता है। कौन सी प्रतियोगिता सभी के लिए संभव नहीं है? सामान्य ज्ञान, कठपुतली मंच, निबंध लेखन, खेल। कौन सी होगी दोस्तों? कठपुतली मंचन आपका कौन सभी के लिए संभव नहीं हो सकता। प्रकृति संरक्षण से संबंधित कार्य है वृक्षारोपण, पेड़ पौधों की सुरक्षा, जलाशयों की सफाई, उपर्युक्त सभी। तो प्रकृति संरक्षण से संबंधित कार्य वृक्षारोपण भी है, पेड़ पौधों की सुरक्षा भी है, जलाशयों की सफाई भी, यानी कि उपरोक्त सभी है आपका। ठीक है, डी ऑप्शन लगा दीजिए। प्राकृतिक संरक्षण संबंधित कार्य आपका डी होगा, पेड़ पौधों की सुरक्षा, वृक्षारोपण, जलाशयों की सफाई। विचार विनिमय संबंधी क्रियाकलाप है चित्रण, सेमिनार, प्रोजेक्ट, प्रदर्शनियाँ। तो विचार विनिमय संबंधी क्रियाकलाप आपका सेमिनार है। सेमिनार किया जाता है ना, कभी भी कोई कंपनी का हो सेमिनार करते हैं, कहीं आज चलो सेमिनार है उधर, विचार विनिमय वहाँ पे विचार व्यक्त किया जाते हैं अपने अपने, कैसे बिजनेस क्या करना चाहिए। अगला देखते हैं, खेल का संबंध है स्वास्थ्य, मानसिक संतुलन से, संवेगों के नियंत्रण से। उपयुक्त सभी इसमें भी लगा दीजिए, डी ऑप्शन लगा दीजिए। खेल का संबंध तीनों में से ए बी सी, स्वास्थ्य से, मानसिक से और संवेगों के नियंत्रण से। अगला देखिए, छोटे बच्चे स्वभावतः होते हैं नटखट और उदंड, शांत एवं सुशील, सरल एवं जिज्ञास, घुमक्कड़ और खिलाड़ी। नटखट और उदंड, छोटे बच्चे का स्वभाव क्या होता है? नटखट भी होते हैं, उदंड भी होते हैं, ये भी सही होगा। शांत एवं सुशील, छोटे बच्चे शांत और सुशील तो नहीं होते, सरल एवं जिज्ञासु होते हैं। ठीक है, तो ये इन सरल और जिज्ञासु होगा। ठीक है, ये ऐसे प्रश्न में आपको कंफ्यूजन बहुत होता है, इसलिए इनको नोट कर लीजिएगा। विद्यालय में आयोजित की जाने वाली विभिन्न पाठ्य सहगामी क्रियाओं के बारे में आपकी राय है। ये सभी शिक्षा के आवश्यक अंग हैं। इनमें पठन पाठन में बाधा पड़ती है। इनसे बच्चों में समृद्ध गुणों एवं सहभागिता का विकास होता है। इनसे छात्रों एवं अध्यापकों का मनोरंजन होता है। आज की शिक्षा प्रणाली शिक्षित बेरोजगारी बढ़ाने वाली होती है। ठीक है, तो इसमें से कौन सा आपका सही हो जाएगा? जो तो सैंतीसवां नंबर है, लेकिन इसमें से इन बच्चों में सम्मिश्रित गुणों एवं सहभागिता का विकास होता है। सीओ विद्यालय में आयोजित की जाने वाली विभिन्न पाठ्य सहगामी क्रियाओं के बारे में आपका क्या राय है? सी होगा। अगला देखिए, आज की शिक्षा प्रणाली शिक्षित बेरोजगारी बेरोजगारी बढ़ाने वाली प्रणाली है, क्योंकि व्यावसायिक प्रशिक्षण शिक्षा का अंग नहीं है। शिक्षा के मात्र सैद्धांतिक ज्ञान प्राप्त होता है। शिक्षा का उद्देश्य स्पष्ट नहीं है। विद्यालयों में निरंतर छात्र संख्या का दबाव बढ़ रहा है। तो आज की शिक्षा प्रणाली शिक्षित बेरोजगारी बढ़ाने वाली प्रणाली है, क्योंकि आपका व्यावसायिक प्रशिक्षण शिक्षण का अंग नहीं है। शिक्षा में मात्र सैद्धांतिक ज्ञान प्राप्त होता है, तो आपका ए ऑप्शन होगा, व्यावसायिक प्रशिक्षण शिक्षा का अंग नहीं है। अगला देखिए, एक अध्यापक को कक्षा में पढ़ाते समय सबसे अधिक प्रसन्नता तब होती है जब छात्र एक दूसरे से पूछ कर लिखते हैं।
सभी छात्र शांत होकर ध्यानपूर्वक उसको सुनते हैं। ब्लैक बोर्ड पर लिखे को अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखते हैं। शिक्षण के समय प्रश्न पूछते हैं। तो एक अध्यापक को कक्षा में पढ़ाते समय सबसे अधिक प्रसन्नता कब होती है? शिक्षण के समय प्रश्न पूछते हैं या छात्र एक दूसरे से पूछ कर लिखते हैं। सभी तो सभी छात्र शांत होकर ध्यान पर ध्यानपूर्वक उसको सुनते हैं जो शिक्षक पढ़ाता है या अध्यापक पढ़ाता है, तो अध्यापक प्रसन्न रहता है। प्रयोगशाला विधि द्वारा छात्रों के अध्ययन को किया जाता है। निर्देशित, निर्देशित, पथ प्रदर्शित, निर्देशित एवं पथ प्रदर्शित, इनमें से कोई नहीं। दोस्तों अगर वीडियो में ज़्यादा तेज़ या स्पीड में पढ़ाता हूँ या कम स्पीड मेरी है तो कमेंट करके बता दीजिएगा। वैसे मैं अगला वीडियो किस टॉपिक में आपको प्रॉब्लम आ रही तो बता दीजिएगा। तो इसका जो सही आंसर है आपका प्रयोगशाला विधि द्वारा छात्रों के अध्ययन में किया जाता है पथ प्रदर्शन। ठीक है, अगला देखिए, <clears throat> कोई भी प्रॉब्लम हो कमेंट करके बता दीजिएगा। छात्रों ने कितना और किस सीमा तक ज्ञानार्जन किया इसका पता लगाया जाता है मूल्यांकन द्वारा, परीक्षण द्वारा, अभिलेखों की जांच द्वारा, उपर्युक्त सभी। तो छात्रों ने कितना और किस सीमा तक ज्ञानार्जन किया है इसका पता लगाया जाता है मूल्यांकन द्वारा, परीक्षण द्वारा, अभिलेखों द्वारा। तो मूल्यांकन द्वारा ही पता लगाया जा सकता है, बाकी तो नहीं लगाया जा सकता। ठीक, कुछ लोग उपरोक्त सभी में लगाकर चले आएंगे, बहुत ही मनोभाव होते हैं। ठीक है, वो मनोभाव हमारे वीडियो नहीं देखते इसलिए उपयुक्त सभी में लगा के चले जाते हैं। अगला देखिए, बालकों की बौद्धिक क्षमता का पता लगाने के लिए किस प्रकार के प्रश्न दिए जाते हैं? निबंधन, निबंधात्मक, वस्तुनिष्ठ, ठीक है, दोनों प्रकार के, एवं भी दोनों प्रकार की, या इनमें से कोई नहीं। तो बालकों की बौद्धिक क्षमता का पता लगाने के लिए किस प्रकार के प्रश्न दिए जाते हैं दोस्तों? बौद्धिक की बात की गई है तो ए तथा बी दोनों, निबंधात्मक भी दिया जाएंगे, वस्तुनिष्ठ भी दिया जाएगा। अगला देखिए, बालक का विकास प्रभावित होता है पर्यावरण से, वंशानुक्रम से, पोषण से, उपयुक्त सभी से। बालक का विकास प्रभावित हो पर्यावरण से प्रभावित होता है, वंशानुक्रम से या पोषण से। <coughs> चलिए सभी लोग बताइएगा क्या होगा। उपयुक्त सभी होगा, पर्यावरण से भी हो सकता है, वंशानुक्रम से और पोषण से। अगला देखिए, शिक्षण को प्रभावशाली बनाने हेतु बालकों में विषय के प्रति क्या उत्पन्न करना आवश्यक है? रुचि, सहनशीलता, धैर्य, आलस्य। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है, और लाइक का बटन दबा दीजिए और वीडियो को शेयर भी कर दीजिए, व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम जो भी है कर दिया तो रुचि आपका होगा। ठीक है, चलिए, शिक्षण में प्रभावशील बनाने बालकों के विषय के प्रति क्या उत्पन्न हो जाए? रुचि उत्पन्न होगा तभी तो बालक पढ़ेंगे, हमें रुचि होगी तभी तो आप हमारा वीडियो देख रहे हैं, ये रुचि पर उत्पन्न होता है, वही रुचि है। अगला देखिए, बच्चों को विज्ञान का शिक्षण किन रूपों में दिया जाना चाहिए? प्रायोगिक, सैद्धांतिक, उपर्युक्त दोनों, इनमें से कोई नहीं। दोस्तों मोरल डाउन नहीं करना है, आप सब कुछ पढ़ लेंगे, केवल हमारे डेली वीडियो देखते रहिए और सभी लोगों को शेयर जरूर करिए, मोरल सपोर्ट करिए, हम आपको पूरी तरह से सपोर्ट करेंगे, आप भी करिए। तो उपयुक्त दोनों में होता है, प्रायोगिक और सैद्धांतिक होगा। बच्चों को विज्ञान का शिक्षण प्रायोगिक और सैद्धांतिक दोनों प्रकार से होना चाहिए। अगला देखिए, शैक्षिक प्रक्रिया का विचार निम्नलिखित के संदर्भ में किया जाता है। देखिए पैंतालीसवां, चार पाँच छः क्वेश्चन और बचे हैं, बहुत ही आराम से पढ़ लीजिए। शैक्षिक प्रक्रिया का विचार निम्नलिखित संदर्भ में किया जाता है, राजनैतिक, सामाजिक, आर्थिक, उपर्युक्त सभी। तो शैक्षिक प्रक्रिया का विचार सामाजिक भी होता है, आर्थिक भी होता है और राजनैतिक भी, यानी कि उपयुक्त सभी होगा। अगला देखिए, प्रारंभिक मानव की शिक्षा का संबंध था व्यवसायिक पक्ष से, नैतिक पक्ष से, धार्मिक पक्ष से, उपयुक्त सभी पक्षों से। प्रारंभिक मानव की शिक्षा का संबंध था व्यवसायिक पक्ष से, नैतिक पक्ष से, धार्मिक पक्ष से, उपयुक्त सभी पक्ष से। अब आप क्या लगाए, कोई व्यवसायिक लगाया, कोई नैतिक लगाया, कोई धार्मिक लगाया, कोई उपयुक्त सभी, जो उपयुक्त सभी लगाएगा उसका सही होगा। अगला देखिए, अभिभावकों में अपने बच्चों के प्रति अभिवृत्तियों का निर्माण कब होता है? उसके जन्म के तुरंत बाद, बाल्यावस्था में, बचपन के दौरान, उसके जन्म से पहले। तो अभिभावकों में अपने बच्चों के प्रति अभिवृत्तियों का निर्माण कब होता है? कब होता है दोस्तों? अभिवृत्तियां कब होगी? उसके जन्म से पहले ही वो अपना पूरी प्रक्रिया पूर्ण कर लेता है, ठीक है, प्लान तैयार कर लेता है। जन्म के समय शिशु असामाजिक होता है, उदासीन होता है, सामाजिक होता है, ऊपर कोई नहीं होता। असामाजिक होता है कि उदासीन होता है कि सामाजिक होता है? बताइए। चलिए, जन्म के समय शिशु उदासीन होगा कि सामाजिक होगा? बीसी में क्या ऑप्शन सही होगा? तो जो बंदा बीएससी में जो बंदा ये ऑप्शन लगाएगा उसका सही होगा। तो जन्म के समय शिशु क्या होगा दोस्तों आपका? चलिए इसका क्वेश्चन आप कमेंट बॉक्स में बताइए। चलिए सभी लोग कमेंट करके बताइएगा। साक्षात्कार होता है संप्रेषण, प्रदत्त विश्लेषण, आमने सामने बैठकर वार्तालाप, आमने सामने बैठकर वार्तालाप होता है। ठीक है, अड़तालीसवां नंबर क्वेश्चन आप कमेंट करके बताइए, इसके बाद हम आपको बता देंगे। ठीक है, चलिए, आधुनिक वैज्ञानिक युग में विश्व की गंभीर समस्या है पर्यावरण प्रदूषण, गरीबी, बेरोजगारी, भिक्षावृत्ति। तो आधुनिक वैज्ञानिक युग में विश्व की गंभीर समस्या क्या होगी दोस्तों? क्या होगी? पर्यावरण प्रदूषण, गरीबी, बेरोजगारी या भिक्षावृत्ति। आधुनिक युग की बात, आज के युग में क्या है? पर्यावरण प्रदूषण हो रहा है। 51 क्वेश्चन देखिए, लास्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण जो स्कूली शिक्षा पाठ्यक्रम से कब जोड़ा गया? दोस्तों अगर वीडियो लाइक पसंद आए तो लाइक और सभी मेरे फ्रेंड्स को शेयर कर दीजिएगा, ठीक है, सभी फ्रेंड्स को शेयर करिए। तो पर्यावरण को स्कूली शिक्षा पाठ्यक्रम से कब जोड़ा गया था? उन्नीस सौ चौंसठ में, सत्तर में, अस्सी में, तो उन्नीस सौ सत्तर में जोड़ा गया था।